हिमाचल में बारिश से मचा हाहाकार भारी बारिश से डह गया चक्की पुल दाश के पत्तों की तरह डह गया पुल हिमाचल प्रदेश में लगातार हो रही बारिश कहर बरपा रही है एक ऐसा मनजर सामने आया है जिसे देख कर आपका दिल सहम जाएगा एक ऐसा वीडियो सामने आया है जिसे देख कर आपकी आखें फटी की फटी रह जाएंगी सोच ये जो लोग वहां मौजूद होंगे उनकी किस तरह रूखापी होगी भारी बारिश के चलते पंजाब और हिमाचल को जोडने वाला एक लौता रेलवे का चक्की पुल पानी में बह गया पहले देखिए ये किस तरह पुल पानी के तेज बहाव के साथ डह गया बता दें कि पंजाब और हिमाचल की सीमा पर चक्की नदी पर बना 800 मिटर लंबा ये रेलवे का पुल है ये कांगणा में बारिश के कारण नूरपुर के पास चक्की घड़ में अंग्रेजो के जमाने का बना रेलवे का पुल था जिसको आपने अभी बहते हुए देखा गनीमत ये रही कि पुल उस समय तूटा जिस समय इस पर कोई मौजूद नहीं था या किसी की आवाजा ही नहीं थी वरना और भी बड़ा नुकसान हो सकता था तो महीं चमबा जिले में आज सुबा बारिश के कारण हुए भूस कलन के बाद मकान ढहने से तीन लोगों की मौथ हो गई अधिकारियों ने बताया कि मंडी जिले में अचानक आई बाढ़ के चलते घरों में पानी गुज गया जिससे कुछ गरामीन महां फज गए और कई वाहनों को भी नुकसान पहुचा तीन मिर्तकों के शव बरामत कर लिये हैं तो महीं चक्की पुल बहने के बाद यहां का हाल देखिए जिसमें पानी की रफतार कम होती नजर नहीं आ रही बतादें की मौसम विभाग के मुताबिक हिमाचल प्रदेश के कांगडा, कुलू, मंडी, शिमला, सोलन, सिर्मौर, उना, हमीरपुर और बिलासपुर जिले में भारी बारिश की आशंका जताई है अभी के लिए फिलाल इतना ही, खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए One India Hindi